पारत ने रचया इतिहास, सडक बनाऊंदे मामलेच वाल्ड रिकॉर्ड कीता अपने नाम पारत दी कौमी मार्ग अथोर्टी एन एच ए आई ने महाराश्ट्रा दे अमरावती अते अकोलाव जिल्यां विचाले कौमी मार्ग ते 105 कंट या थे 33 मिनिट वेच लगातार कम करके 75 किलो मीटर सडक बनाके गिनिज विश्व रिकॉर्ड बनाया है सडकी आवाजाई अते कौमी मार्ग मात्री नेतिन गड़करी ने दस्या के इस प्रजेक्ट नो पूरा करन लई 702 मजदूरा अते सलाह कारा दी एक टीम ने लगातार दिन रात कम कीता सी गड़करी ने एक वीडियो से हाथ जारी कीता जिस वे चुनाने के हा के 75 किलो मीटर दी सिंगल लेन सडक दी कुल लंबाई 77 इशालिया 5 किलो मीटर दी 2 लेन वाली पकी सडक दे बराबर है इसनों बनाउनदा काम 3 जून नों सवेरे 7 वाजिके 27 मिनड़ते शुरू कीता गया सी अते एक काम 7 जून नों शाम 5 वजे बनके त्यार हो गया केंदरी मंत्री ने कहा के पिशला गिनिज विश्व रिकॉर्ड 25 इशालिया 25 किलो मीटर सडक दा सी जो फरवरी 2009 विच दोहा का तर्च बनाई गई सी साल 2009 विच ही स्ताई फरवरी नों लोक निर्मान अथोर्टी ने सब तों तेज बाई किलो मिटर दी सडक दा निर्मान कीता सी ओ कम 10 देन विच पूरा होया सी अमरावती तों अकोला सेक्शनल कौमी मार्ग तरवंजादा हिसा है एक एहम लांगा है जो कॉलकत्ता राइपुर नागपुर अते सूरत वरगे पर मुक शेरानों जोड़दा है गड़करी अनुसार जेकर एक वार कम पूरा हो जानदा है ता एह हिसा इस रूट दे ट्रैफिक अते टू आटो आई दी असान अवाजाई विच एहम रोल अदा करेगा उना इस प्राप्ती लेई एन एच ए आई दे सारे इंजिनियरां ठेके दारां अते वरकरानों वदाई देती जेकर एसे देवेच पार्त दियां होर मल्ला नु जोड़दे जाईये ता मार्ग बनाउन देवेच 2015 वेच केंदर सरकार ने राष्ट्री राजमारकां दियां सडकां देवेच प्लास्टिक दे कूड़े दी बर्तों करंदा हुकम जारी कीता सी पार्तन दे ग्यारा राजां वेच सवा लाख किलोमेटर तो भी वद दिया सड़का बणाउन वेच प्लास्टिक दे कच्रे दी वर्तों होई है जिस दी खोज दोहजार एक दे वेच एक कमिस्ट्री दे प्रोफेसर दे वलों कीती गई सी सो केंद्री मांत्री नितिन गड़करी दी अगवाई दे वेच पार्तने सब तो तेजी देना लंबा रोड बना के एर कोड अपने नाम कर ले आए 720 workers including team of independent consultants work day and night to complete this task I have been informed that nearly 35% of work is completed on this stage from Amroti to Akola and nearly 65% in Akola to Chikli section therefore with this achievement there will be a great relief to commuters the movement of traffic will be smooth and travel time will be reduced